हाई फ्रेंड्स वेलकम टू माम सुईटर चैनल आज हम हैड और शोल्डर एंटी डेंडर लेमन फ्रेश शैंपू का रिव्यू करेंगे बहुत ही बढ़िया है ये एक वाइट बॉटल में फ्लिप कैप में आते हैं इसका अगर प्राइस की बात करें तो ये 360 ml मिल जाता है 275 रूपीज में इसको आप इजीली कैरी कर सकते हो ये शैंपू एक लाइट ग्रीन कलर में आते हैं इसकी कॉंसिस्टेंसी की बात करें तो ये ज्यादा थिक भी नहीं है ज्यादा रानी भी नहीं है आप बॉय सो या गर्ल सो इस शैंपू को यूज कर सकते हो इसका स्मेल इरिटेट बिल्कूल भी नहीं करता है बलकि ये लेमोनी फ्रेश स्मेल बहुत अच्छा भी लगता है मेरे स्कैल्प में बहुत सारे डैंडरफ थे इस शैंपू को यूज करके पहले ही हफ़ते में मैंने बहुत अच्छा रेजल्ट पाया है अगर आपके स्कैल्प में इचिंग होते रहते हैं और उसकी इचिंग करने से कुछ ओयली वाइट सबस्टेंस नेल पे आ जाते हैं तो आपको टैंडरफ है और आप अगर इस शैंपू को चूस करते हो तो आपने सही चुना है इसका यूज से आपका हैड में कुलिंग फिल होगी और पूरे दिन फ्रेश रहोगे इस प्रोडक्ट की लेमन फ्रेश ग्रेसी ह्यार को रिप्यार करता है ये शैंपू आपके ह्यार से ओयल एंड डस सबसे ज्यादा डंडरफ को खीच लेता है यार्स में बॉलियम लाता है निव हैड इन शोल्डर लेमन फिश एंटी डंडरफ शैंपू का आउटस्टेंडिंग फ्रेग्रेंस शिक्स आउर्ट तक रहता है ये यार्स को हेल्दी एंड स्ट्रॉंग करता है ये यार्स में मॉस्चर लाता है क्योंकि इसमें नैचरल और्गानिक इंग्रिडियन्स होते हैं इसलिए ये यार्स को सिल्की स्मूथ एंड नरिश करते रहता है इसका इतना बेनिफिट्स के बाद भी ये शैंपू ज्यादा यूस नहीं करना चाहिए आपको मैं मेरी एक्स्पिरियन्स की बेस में बता दूँ कि आप हफ़ते में इस शैंपू को एक बार ही यूस करें अगर आपके स्केल्प में इचिंग करते हैं डैंडर्फ हैं तो नहीं तो एवोइट करें हफ़ते में दो तीन बार शैंपू करना एनाफ होता है तो बाकी के टाइम में आप कोई और्गानिक दूसरा शैंपू यूज करे ये शैंपू अगर आप सामर्स में यूज करते हैं तो ज्यादा बहतर है शैंपू से ज्यादा अच्छा रेजल्ट पाने के लिए शैंपू में मिला ये रोज वाटर और अलोवेरा जेल इसके बाद हैर्स को वोश कर ले इस शैंपू का यूज से आपका स्काल्प से रिलिटेट बहुत सारे प्राब्लेम धूर हो जाएंगे आज के लिए बस इतना ही फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए अच्छे रहे खुश रहे